कि राम राम जी यार क्या माज आ रही है आप विदिया की वैसी बगत कट रहा है त्राइड राइज भी होगे तयार कि आज मैं सोचता है मेरे साथ नारा वाले घर में क्या पेरानॉमल एक्टिवेटी विडियों बताई दूं है खाने वाले की तयारी होगे पूरी अब चनाता हूं सारा वैटर अब ठीक है ना अब बहुत बढ़िया जब मैं नारा में रहता था ना तो जिस बिल्डिंग अपार्टमेंट में रहता था वहां से मेरा ओफिस जो था अठारा से बीश मिनट लगते ती सिरफ पहल चलके जाने में फिर जब मैं वापस आता था तो मेरे आसपास की जो लोकैलिटी थी वहां पर कुछ था ही नहीं घर के बहार था शिरफ एक कर्वीन स्टोर मेरे ऑफिस के पास एक मॉल था वह 9 बजे बंद हो जाता था यहां पर मेरे घर के आसपास नदी किनारे बैट जाओ या फिर पार्क वार्क है शाम को रिलाक्स इसाथ भी अपना जाए ऐसे फॉन पर बात कर लिए घर बात कर लिया दोस्तों से बात कर लिए अपने जीवन के बारे में रिलाक्स टाइम अपना होता है बहार निकलके कुछ करने का था नहीं मेरे घर से थोड़ी दूर एक पार्क तो था पर वह भी शाम को आट बजे बं लग जाती है तो मैं क्या करता था जैसे खानवाना खाके अपना ओफिस की जो पढ़ाई बढ़ा कर आगे बहां निकल जाता था थोड़ी वॉक कर ली या कहीं उस ग्रेवियाड में जाके बैठके चेल अपना जो भी ड्रिंक होती है जो उस कॉपी यह जिसको जो भी पसंद ह मैं आपने लेकर बैठ जाओ गानेवाने और सुननो और विए और ःक्षणी मिडेंसुन्राओ त written वह जा करता था और रात को ग्रेवियाड में पता क्या होता है ड्राप साइलेंस वहां पर हावा की आवाज आती है साह अग्ंसान कि कि कोई आवाज ने आती वहां पर 년- सब्सक्रावाज तो एक पर यह कोई दम गीनृ कोई मतलब नहीं होत है कि सब्सक्राइब ऑगले दिन भी उस最終 multiplication वेघियाार अपना पर रिल्लाकस चिलमार रहा था है उस दिन भी इसी के रहने कि आवाज आई यह तो रोज की रोजी सीनों रहे चक्र क्या है मैं खड़ा हुआ नहीं देखा तो वहां पर सच में एक आउटी रही तो मुझे तो इंसान जीता जागता दिख रहा है कोई ऐसे बात तो है नहीं और मुझे क्यों कुंगली करनी किसी चीज में मैं खड़ा हो म और अपना उसको याद करने के लिए आई हैं और अपना थीक है इमोशनलों के रो रही हैं दो ग्रेवियाड थे मेरे घर के आसपास तो मैं दूसरे में जैसे जान लगा तो वहां पर भी गाड़ी यह खड़ी थी दो तीन एंट्रेंस में नहीं कि चक्कर क्या गाड़ी वा पर लाइड दो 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 दिन इस दुट्टी मिलेगी मैं अच्छा चलो ठीक है फिर मैंने सर्च करा कि फीए ओबन फेस्टिवल होता है जैसे इंडिया में धर श्राद बनाते हैं तो तो उनकी पूर वज्ज जो अब इस दुनिया में नहीं है तो उनका श्राद करते हैं तो उप जिसों भूदी सी इधर दर हेीर होटी है जो इस माला जाता है कि इन दिन वो इस धरती वह से मिलने के लिए अपने जाते हैं अपने फिरिवार्म के लिए तब उसमें उनकी खुशी के लिए festival मनाया जाता है, light लगाया जाती है, dance once होता है, और खाना वाना चड़ाया जाता है, पूजा पाथ होती है, ताकि ये स्वर्ग से वापस हमसे मिलने आए है, खुशियां बाटने आए है, तीन-चार दिन हमारे साथ रहेंगे, उसके बाद ह बुरे स्पिरिट, जिनके उनके काम रहे गए थे, जो अपना कुछ करना चाहते थे, वो इस सीजन में, इस दौरान में करके जाते हैं, जिनके पूरवजो की डेथ हो रखी है, उनकी ग्रेवेड वाँ पर बनी हुई है, सिरफ वो ही लोग जाते है, और वो उनमें और कोई पिस्तर में बाड़ दखा हो, तुमसे हिला नहीं जारा ही पर तुम उठना चाहते हो, वो सिरीब पयरना हुटा, उखता हुटा है, पर तुम्हारा शरीर नहीं उठा होता है, जिसको हो आए उसी को पता है कि उस टाइम पर बहुत ज्वार बहुत जाला डर लगता हृ escape क्य में रूटीन में जाके बैट किया अपना चिल मार रहा हूं रात को बारा साड़े-बारा के आसवाद में वापस घर आ जाता था उस अगली रात को फिर मेरे साथ वैसा ही सेम वोई स्लीप परलाइस उठानी जा रहा उठानी जा रहा और हाथ पर हिडाने की कोशिश कर रहा तो ऐसा लगता कि को अंदेरा कोई परचाही चाहती पह चड़ ही और हिलने ने तेरी हिलने देरी सेकिंड़ों का कुछ होता है उसके बाद उठके ऐसा लगता है कि हाँ ठीक है और फिर वही रात को बत्ति जला कर सो जाओ डर तो लगने लग गया था मैंने एक दोस्त को ब पहली बार हो रहा था तो मेरे उठी चुल मैंने का फिर जाता हूं ग्रेवियर्ड फिर चेक करूंगा आज होता है कि नहीं होता वहीं बैठा अपना बारा साड़े बारा वे तक टाइम फोड़ा उसका घर आके सो गया उस रात को फिर से सेम वह इसलीप एर लैसे मैं उठन कि यह पानी कहां से भर गया उसके बाद वहां के ग्रेवयर्ड में रात को तो क्या दिन में भी नहीं गया उसके बाद से मेरे साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ ना मैं सोते-सोते घबरा के उटा बढ़िया एकदम खराठे वाली देंद वारी मैंने मुझे कोई भी ऐसी चु यह सब्सक्राण हो जाना चाई होना में घाला करेंगा है कबिसक्रों की एक पाथने में पूरआ प्रनर की कई पूरी आपना जीवन factor कर लिया तो उसने कर लिया तो जिस घर में इस से जैसे को होता है ना बीमार हो के धीरे-धीरे कोई मरा है एक दम से सड़नली कोई अननाच्रल डेत्ट हो जाती है कोई सुसाइड हो जाता है मडर हो जाता है किसी की डेथ हुई उस घर में पड़े-पड़े और पता चली दो महीने बाद दो साल बाद डेट बॉड़ी अंदर घर के अंदर सड़के खतम हो गई तब स्मेल से पड़ोसियों के पता चला ऐसे बहुत होता जपैन में उन वाले घरों को साफ सफाई करकर आके बाद में सस्ते में किराया पर चला दिया जाता है यह बहुत अलग बिजनस है ऐसे जो प्रॉपटी डीलर होते हैं वह इनी घर रुपे किराया ना तो उसके 20-22,000 रुपे लगेंगे और जैसी किराया 20-22,000 तो उसके 10-12,000 लगेंगे ऐसा होता है यहां पर इन घरों को बोलते हैं जो मेरा जो अपार्टमेंट था आपर मुझे काफी सस्ता मिला था तो मुझे लगा कि यार यह कहीं वह तो नहीं था ज पर यहां पर एक ऐसी वेबसाइट बिया ओ शिमा तेरू उस वेबसाइट कर नाम है अगर उसका अपना डर्श डालो ना तो वेबसाइट यही बताती है चीज़े कि जितने भी अपार्टमेंट है जिसमें किसी की अननेचरल हो रही है वह एड्रेस उस पर वेबसाइट पर अपना इस से वेबसाइट उसके बाद से को और पर रहने आगे तो यह सर्कल जैसी को यहां पर रहने आ गया सस्ते में उसके बाद मामला क्लीन शेट हो जाता है और कोई इसको बताता नहीं है यह वेब साइट दिखाऊ यह इसमें अप्राइज टाल के दिखाऊ यहां वाला यह है जपान ओ अठारा जार यह टोक्यू है उसाका साथ अजार कुछ और पूरा फैला हुआ है यह जितने भी पीले निशान है आगवाले यह सारे वोई घर हैं जिन पर डेथ हो रखी है दो दो डेथ हैं पांच मेरे घर के पास तो पांच है यह क्लिक करो ना साथ में बताता यह दान से थो भी और जिसाथ सू कोई बिल्डिक से कूद के मर गया था यह जिसाथ सू यह सूसाइड करा किसी ने तो यह पूरी डीटेल है पूरे जपैन के मैप में जो जो सिटी आप डालोगे सब का पता चल जाएगा ऐसे ओसाखा के मेन में यहां 85 या 90 या 85 या 56 बावन 117 डैथ 111 100 120 यह पीछे वो बिल्डिक है जिन में वह उस वेब साइट पर पांच घर तरह से दिखा दिए कि जिनकी मौत के बाद अब तक कोई रहा ही नहीं है वहाँ पर और बाकी में तो पबलिक अपना आराम से बढ़िया रह रह रही है तो वह उस साइट से और हर जगा से हटा दिये जाते मेरे तो यही थी स्टोरी यार रहुता मुझे नहों आता मुझे रहा है चला चला गया इससे नहों साड़े को इसके घर में मैं रेक्साफा लिए और नहीं कर रह खाए कि अ